मूवी की शुरुआत में Jessabelle, जिसका निकनेम Jessie था, अपने फियांसे और अपने होने वाले बच्चे के साथ थी और वो अपने फियांसे के साथ रहने के लिए अपना घर शिफ्ट कर रही थी। दोनों उसके घर से कार से निकलते हैं और Jessie का फियांसे उसे रास्ते में बताता है कि उसने कल रात को एक बहुत ही अजीब सपना देखा था कि तभी इतने में साइड से एक ट्रक से उनका एक्सीडेंट हो जाता है और फिर नेक्स्ट सीन में जेसिका हॉस्पिटल में थी और डॉक्टर उसे बताते हैं कि उसकी आधी बॉडी फ्रैक्चर हो गई है। उसके फियांसे और उसके होने वाले बेबी की एक्सीडेंट की वजह से मौत हो चुकी है। फिर दो महीने हॉस्पिटल में रहने के बाद में उसे डिस्चार्ज मिलता है। Jessie wheelchair पर थी और डॉक्टर उसे एक्सरसाइज करने के लिए कहते हैं और अपने घर से किसी को उसे पिकअप करने के लिए बोलते हैं। Jessie डॉक्टर को ये बताती है कि उसकी मॉम उसके बचपन में कैंसर से ही मर गई है और डैड से तभी से उसकी बात नहीं हुई है, लेकिन और कोई जगह न होने के कारण उसे उसके डैड Leon को बुलाना पड़ता है। Leon Jessie को अपने साथ में अपने घर ले जाता है और उसे उसकी मॉम के रूम में रखता है, क्योंकि सिर्फ वही ऐसा रूम था जो कि ग्राउंड फ्लोर पर था। जिसके बाद में Leon उसे कुछ पुराना सामान देकर चला जाता है। रात होने पर जेसिका अब सोने जा रही थी कि तभी एकदम से नल के टपकने की आवाज़ आना शुरू हो जाती है और जैसे ही वो आवाज़ बंद होती है, जेसिका को किसी औरत के रोने की आवाज़ आना शुरू हो जाती है। अगले दिन Jessie उठकर अपने रूम से बाहर आकर अपने डैड को आवाज़ लगा रही थी, लेकिन घर में कोई नहीं था। जेसिका को एक रेडियो दिखता है और वो उस रेडियो को ऑन करती है। वो रेडियो को ऑन करती है और गाना शुरू हो जाता है। फिर थोड़ी देर के बाद में रेडियो में से अजीब अजीब आवाज़ें आना शुरू हो जाती है। जेसिका उसे ठीक करने के लिए उसका बटन घुमाती है तो फिर से उसे एक औरत के रोने की आवाज़ आना शुरू हो जाती है, जिससे कि जेसिका डर जाती है और तब भी फ़ोन की घंटी बजती है, लेकिन फ़ोन फर्स्ट फ्लोर पर होने के कारण Jessie उसे उठा नहीं पाती। फिर Jessie अपने रूम में जाकर अपनी मॉम का अलमारी में रखा हुआ सामान देखती है। उसे अलमारी के साइड में एक बटन जैसी चीज़ दिखाई देती है। जब Jessie उसे देखने जाती है तो वो अपने आप गिरकर बेड के नीचे चला जाता है। Jessie उसे उठाने की कोशिश करती है और बेड के नीचे देखने पर उसे एक बॉक्स मिलता है जिसमें से जेसिका को कुछ टेप्स मिलती है। फिर Jessie उन टेप्स में से एक टेप को टीवी पर प्ले करती है और ये टेप्स उसकी मॉम केट ने रिकॉर्ड करी थी। उसकी मॉम टेप में बताती है कि उसने ये टेप Jessabelle के लिए रिकॉर्ड की है क्योंकि वो शायद Jessabelle के साथ ज़्यादा टाइम नहीं रह पाएगी। केट ये चाहती थी कि ये टेप्स Jessabelle को उसके डैड उसके एटीन्थ बर्थडे पर दे। फिर Jessie अपनी माँ केट के हाथ पर एक ब्रेसलेट देखती है जो कि उसके पास अभी भी है और फिर केट टेप में अपनी बेटी के लिए कार्ड रीडिंग कर रही थी।
केट ये बताती है कि पहले कार्ड में उसे डेथ आई है, जिसका मतलब रियल डेथ ना होकर ट्रांजिशन है, मतलब न्यू बॉडी में जाना। कुछ और कार्ड्स देखने के बाद में लास्ट कार्ड में केट बताती है कि इस घर में एक औरत का साया है जो कि उसके साथ हमेशा रहेगा। केट ये कहती है कि वो उसी का साया है, लेकिन आगे कार्ड देखने पर वो कहती है कि वो औरत नहीं चाहती कि तुम यहाँ पर रहो, वो तुम्हें घर से निकालना चाहती है क्योंकि ये घर उसका है। ये सुनकर Jessie घबरा जाती है और तभी उसके डैड आकर वो टेप तोड़ देते हैं। Jessie कहती है कि ये टेप केट के रूम से मिली है, जिसे सुनने पर Jessie के डैड गुस्सा हो जाते हैं और उसकी wheelchair को ले जाकर घर के बाहर लेक में फेंक देते हैं। फिर रात हो जाती है और Jessie अपने रूम में सो रही थी। वो सपने में देखती है कि वो एक हॉस्पिटल में बेड पर लेटी हुई है। उसकी मॉम उसके पास आती है और एक डॉक्टर उसे उस बेड पर बांध देता है। फिर वो दोनों Jessie को रूम से बाहर ले जाते हैं जहाँ पर एक लड़की का ऑपरेशन चल रहा था। वो देखती है कि अगले रूम में एक आदमी है जो कि कैंडल के सामने बैठा है और कुछ बना रहा है। फिर वो डॉक्टर जेसिका को ऑक्सीजन मास्क लगाता है जिसमें से खून आने लगता है और Jessie की सांसें रुकने लगती है। Jessie डर के उठ जाती है और अचानक उसे बाहर से कुछ आवाज़ें सुनाई दे रही थी। Jessie ये देखती है कि एक औरत wheelchair पर बैठी है और उसकी तरफ आ रही है। वो डर के मारे दूसरी तरफ मुंह कर लेती है और जब आवाज़ें आना बंद हो जाती है तो Jessie वापस पलट कर देखती है तो वो औरत उसके बेड के पास ही थी और उसे देख रही थी। जिसके बाद में वो औरत Jessie की तरफ हाथ बढ़ाती है और पास आती है, जिसे देखकर Jessie जोर से चिल्लाती है और सब कुछ अचानक ठीक हो जाता है। फिर अगले दिन जब Jessie की नींद खुलती है तो वे देखती है कि ठीक वैसी wheelchair उसके बेड के पास में रखी हुई है जैसे कि उसके डैड फेंक कर आए हैं। Jessie उस wheelchair पर बैठकर बाहर आती है जहां पर Leon ब्रेकफास्ट कर रहा था। Leon Jessie से उसकी wheelchair फेंकने के लिए माफ़ी मांगता है और बताता है कि ये wheelchair उसकी माँ की है, जिसके बाद में Leon अपने काम के लिए निकल जाता है। Leon के जाते ही Jessie केट की दूसरी टेप्स प्ले करती है। दूसरी टेप में केट ये बताती है कि वो Jessabelle के लिए कार्ड लेकर मोजेस के पास गई है। मोजेस केट का फ्रेंड है जिसने उसे कार्ड रीड करना सिखाया है। मोजेस ने उसे ये बताया है कि Jessabelle के साथ में एक नहीं बल्कि दो औरतों के साए हैं, जिनमें से एक डेमन का साया है, लेकिन Jessabelle को उससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। केट Jessabelle के लिए दूसरी रीडिंग करती है जिसमें फिर से कार्ड डेथ वाला आता है और दूसरे कार्ड में मौत लिखी हुई थी, किसी की डरावनी मौत। ये देखकर Jessie घबरा जाती है और वो रिकॉर्डिंग को बंद कर देती है। Jessie वापस से अपने रूम में चली जाती है और उसे ऊपर वाले फ्लोर से अजीब अजीब आवाज़ आने लगती है।
फिर एकदम से कांच टूटता है, जिससे कि Jessie डर के मारे उठ जाती है और तभी वहाँ का दरवाज़ा नॉक होता है कि तभी अचानक गेट खुलता है और उससे एक औरत अंदर आती है। वो बताती है कि उसका नाम रजोरा है और वो जेसिका को कार्डियो एक्सरसाइज कराने के लिए आई है, जिसके बाद वो जेसिका को ले जाकर बाथ टब में बिठा देती है और बाहर उसका बेड ठीक करने चली जाती है। यहाँ पर बाथरूम के अंदर Jessie अकेली थी और फिर बाथरूम में एकदम से अंधेरा हो जाता है और गेट भी खुद ब खुद बंद हो जाता है। बाथटब के टैप में से पानी की जगह खून निकलना शुरू हो जाता है और बाथटब का पानी भी अब लाल होने लगा था। फिर Jessie के सामने अचानक से एक मरी हुई लड़की आकर बैठ जाती है। वो Jessie को टच करने की कोशिश करती है, जिससे कि Jessie की आंखें खुल जाती है और वो देखती है कि वो लड़की उसे ही देख रही है। Jessie काफ़ी ज़्यादा डर जाती है और वो भागने की कोशिश भी करती है। Jessie जैसे तैसे गेट तो खोल देती है और उसकी आवाज़ सुनकर रजोरा और लियोन अंदर आते हैं। लियोन बाथरूम में आकर Jessie को दिलासा देता है कि वहाँ पर कोई नहीं है। वो Jessie को बाहर लाते हैं और लियोन रजोरा को काम से निकाल देता है। Jessie लियोन से पूछती है कि उसे कैसे पता कि यहाँ पर कोई नहीं है, जिस पर लियोन उसे बताता है कि उसकी माँ को ब्रेन ट्यूमर था और ठीक से इलाज न करवाने के कारण उसका दिमाग खराब होता जा रहा था। वो अजीब अजीब बातें करने लगी थी और इसीलिए वो Jessie को कभी ये बात पता नहीं चलने देना चाहता था। जिसके बाद लियोन अलमारी में रखी हुई बाकी सारी टेप्स को भी निकालकर जलाने ले जाता है। वो टेप्स को ले जाकर बर्नर में डाल देता है और स्टोर रूम से लाइटर लेने के लिए चला जाता है कि तभी अचानक उसके कपड़ों में आग लग जाती है और स्टोर रूम का गेट अपने आप बंद होने के बाद में वहाँ पर भी आग लग जाती है। Jessie ये सारी चीज़ें अपनी आंखों से देख रही थी, लेकिन उसके पैर में फ्रैक्चर होने के कारण वो कुछ भी नहीं कर पाती और उसकी आंखों के सामने उसके पिता लियोन की जलकर मौत हो जाती है। अगले सीन में हम ये देखते हैं कि Jessie चर्च में है, जहाँ पर लियोन का फ्यूनरल हो रहा है। तभी वहाँ पर प्रेस्टन पहुँचता है, जो कि Jessie का बचपन का दोस्त था। वो दोनों बातें कर ही रहे थे कि तभी Jessie जब दूसरी तरफ देखती है तो उसे एक जला हुआ आदमी उसकी तरफ देखता हुआ दिखाई देता है। ये देखने के बाद में Jessie वहीं पर बेहोश हो जाती है, जिसके बाद प्रेस्टन उसे उसके घर पर ले जाता है और वो वहीं पर सो जाता है। Jessie की जब आंखें खुलती है तो वो देखती है कि प्रेस्टन वहीं पर है और फिर वो दोनों टेप्स को चेक करते हैं। प्रेस्टन कहता है कि ये सब फालतू की बातें हैं क्योंकि केट की आधी प्रेडिक्शंस गलत है और Jessie को उन पर ध्यान नहीं देना चाहिए। फिर प्रेस्टन को उसकी वाइफ का कॉल आता है और वो Jessie को अपना नंबर देकर वहां से चला जाता है। रात में Jessie विस्की पी रही थी और फिर वो केट की लास्ट टेप देखने आती है। ये टेप एक पार्टी की थी जिसे केट के प्रेग्नेंट होने की खुशी में ऑर्गेनाइज किया गया था। लास्ट टेप में केट कहती है कि Jessabelle तुम मर चुकी हो। वो कार्ड में Jessabelle की मौत देखती है और कैमरा फेंक देती है। फिर तभी अचानक Jessie के सामने रखी हुई वो विस्की की बोतल फूट जाती है और फिर अचानक से केट के रूम के ग्लास फूटने की भी आवाज़ें आती है।
Jessie ये सब देखने जा ही रही थी कि तभी उसे ऊपर वाले फ्लोर से किसी के भागने की आवाज़ आती है, जिसके पीछे Jessie सीढ़ियों के पास आकर देखने लगती है, जिससे कि Jessie डर जाती है और चिल्लाती हुई वहां से चली जाती है। फिर अचानक से Jessie को रूम से किसी के बुलाने की आवाज़ आ रही थी, जिससे कोई औरत उसे अपने पास आने को कह रही थी। Jessie धीरे धीरे उस आवाज़ के पीछे जाती है और एक मिरर के सामने पहुंचती है। वो मिरर को टच करती है और तभी मिरर टूट जाता है, लेकिन उस टूटे हुए मिरर के पीछे से एक और टेप मिलती है, जिसे लेकर Jessie चली जाती है और ये सीन यहीं पर कट हो जाता है। अगली सुबह Jessie तालाब के पास चली जाती है, जहां पर प्रेस्टन आने वाला था। प्रेस्टन के आने के बाद में दोनों एक बोट में बैठते हैं और जंगलों में चले जाते हैं। वो देखते हैं कि रास्तों में पेड़ों पर वुडू डॉल्स लगे हुए हैं, जो कि आत्माओं को किसी की बॉडी में बुलाने की प्रथा के लिए लगाए जाते हैं। फिर आगे बढ़ते हुए दोनों किनारे पर पहुंचते हैं और उन्हें हर जगह खून ही खून दिखाई देता है, जो कि एकदम ताज़ा था। Jessie को पानी में एक बच्चे का हाथ दिखता है, जिसे प्रेस्टन चेक करने के लिए जाता है और वो देखता है कि पानी के अंदर एक बेबी डॉल और, और वो देखता है कि पानी के अंदर एक बेबी डॉल की गुड़िया है। जिसके बाद प्रेस्टन वापस किनारे पर आकर झाड़ियाँ हटाता है और झाड़ियों के पीछे से उसे एक कब्र दिखाई देती है, जिस पर लिखा हुआ था Jessabelle, और उसके मरने की डेट वही थी जिस दिन Jessie का जन्म हुआ था। फिर वे दोनों वापस जा रहे थे कि तभी प्रेस्टन Jessie से पूछता है कि क्या Jessie की कोई ट्विन सिस्टर थी, जिस पर Jessie मना कर देती है। फिर Jessie को देखना होता है कि उस कब्र के नीचे क्या है और वो दोनों खुदाई का सामान लेकर वापस वहां जाते हैं। खुदाई करने पर उन्हें एक छोटा सा कॉफिन मिलता है और प्रेस्टन कॉफिन को खोलकर देखता है तो उसमें से एक बच्चे का कंकाल मिलता है, जिसे वो दोनों लेकर घर आ जाते हैं और शेरिफ को बुलाते हैं। शेरिफ उस कंकाल को डीएनए टेस्ट के लिए भेजता है और घर को सील कर देता है, इसलिए प्रेस्टन Jessie को अपने साथ अपने घर पर ले जाता है। प्रेस्टन की वाइफ समंथा प्रेस्टन का वेट कर रही थी, लेकिन Jessie को देखकर वो गुस्से में आकर अंदर चली जाती है। फिर अगले दिन दोनों उस बेबी के बारे में पता करने के लिए मिस डेविस के पास में जाते हैं, जो कि Leon और केट की पुरानी फ्रेंड थी। वे वे दोनों उनके घर पहुंचते हैं और प्रेस्टन मिस डेविस के बेटे का फ्रेंड था। वो उनसे पूछता है कि क्या उसे Jessabelle याद है। मिस्टर डेविस को याद आता है और फिर प्रेस्टन मिस डेविस को Jessie से इंट्रोड्यूस करवाता है और उन्हें उसका पूरा नाम Jessabelle बताता है, जिसे सुनने के बाद में मिस डेविस फॉरेन लैंग्वेज में एक गाना गाने लगती है और पीछे से एक आदमी आता है और उन्हें बताता है कि ये गाना हेती लोग गाते हैं और इन्हें स्पिरिट को किसी इंसान की बॉडी में बुलाने के लिए गाया जाता है। इतने में मिस डेविस Jessie के बाल पकड़ लेती है और कहती है कि मोजेस को जाकर कह दो जो भी चीज़ Jessabelle चाहती है वो उसे मिल जाएगी। जिसके बाद में वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। Jessie प्रेस्टन को ये बताती है कि उसकी मॉम केट ने भी उन टेप्स में मोजेस का जिक्र किया था, तो शायद उसे कुछ पता हो। वो दोनों मोजेस को ढूंढने के लिए चर्च में जाते हैं। ये चर्च जंगल में था और थोड़ी दूर जाते ही रास्ता खत्म हो जाता है।
Jessie को साइड में कुछ दिखाई देता है और प्रिस्टन उसे देखने जाता है। वो ये देखते हैं कि ये एक मेमोरियल है जो कि मोजेस के लिए बनाया गया था और मोजेस की मृत्यु की डेट भी Jessie का बर्थडे ही थी। मोजेस के फोटो के सामने एक कुत्ते की बलि दी गई थी और ये सब देखकर वो वापस आ जाते हैं कि तभी कुछ गुंडे उनके पीछे आकर प्रिस्टन को मारने लगते हैं। उनमें से एक आदमी Jessie को देखता है और घबरा जाता है और उन दोनों को वहां से जाने के लिए कहता है, जिसके बाद में वे दोनों Jessie के घर पहुंचते हैं और प्रेस्टन Jessie को अकेले घर में रहने से मना करता है और उसे उसकी माँ के साथ में रहने के लिए कहता है। प्रेस्टन और Jessie दोनों अंदर जाकर Jessie का सामान पैक करते हैं और प्रेस्टन पहले सारा सामान गाड़ी में रखता है और फिर Jessie को लेने के लिए अंदर जाता है। Jessie को गाड़ी में बिठाकर वो उसकी तरफ देखता है तो वो वही मरी हुई लड़की थी और वो लड़की प्रिस्टन को किस करने की कोशिश करती है, जिससे कि प्रिस्टन डर के मारे कार से बाहर आता है और फिर वो स्पिरिट उसे मारने की कोशिश भी करने लगती है। Jessie अपने घर में थी और गेट लॉक हो जाता है। वो आवाज़ें सुनकर देखने जाती है कि बाहर क्या चल रहा है। Jessie जैसे ही बाहर पहुंचती है तो वो स्पिरिट गायब हो जाती है और प्रिस्टन बेहोश हो जाता है, जिसके बाद Jessie प्रिस्टन को हॉस्पिटल भेज देती है और फिर तभी शेरिफ वहां पर आते हैं और उन्हें बताते हैं कि डीएनए टेस्ट का रिजल्ट तो नहीं आया, मगर वो स्केलेटन एक लड़की का है। Jessie को ये लगता है कि शायद वो स्पिरिट उसे मारने नहीं बल्कि उसकी मदद लेना चाहती है। वो शेरिफ के जाने के बाद में घर में कैंडल्स जलाती है और कहती है कि अगर उस स्पिरिट को कुछ हेल्प चाहिए तो वो उसे करने के लिए तैयार है। और तभी उसका फ़ोन बजता है। ये फ़ोन शेरिफ का था और वो उसे बताता है कि प्रिस्टन को होश आ गया है और डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट भी हो गई है। रिपोर्ट में वो बताता है कि वो लड़की ब्लैक थी और उसका डीएनए Leon से मैच नहीं करता, जिससे कि Jessie को समझ आ जाता है कि वो लड़की उसकी हाफ सिस्टर थी, मतलब कि वो उसकी माँ केट के पेट से जन्मी थी लेकिन उसके पिता कोई और थे। और अचानक से टीवी ऑन हो जाती है। फिर Jessie उसमें मिरर से मिली हुई टेप को लगाती है जिसमें केट के हाथ में Jessabelle है और वो उसके लिए वही हेती सॉन्ग गा रही थी और वो उससे कहती है कि वो Jessabelle को वापस इस दुनिया में लेकर आएगी। Jessie ये सब देखकर डर जाती है और पूछती है कि वो स्पिरिट उससे क्या चाहती है। फिर जब वो सामने देखती है तो वो देखती है कि सामने उसकी माँ केट खड़ी है। Jessie केट से पूछती है कि क्या वो लड़की उसकी और मोजेस की बेटी है, जिस पर केट हाँ कहती है। Jessie को समझ आ जाता है कि Jessabelle के पैदा होने पर Leon को सब पता चल गया और उसने Jessabelle और मोजेस को उसी दिन मार डाला और फिर उसने अपने क्राइम को छिपाने के लिए एक वाइट लड़की Jessie को एडॉप्ट कर लिया और केट ने अपनी जान Jessabelle को वापस लाने के लिए कुर्बान कर दी। Jessie केट से पूछती है कि अब वो उससे क्या चाहती है।
और तभी वहाँ पर केट के साथ साथ मोजेस की स्पिरिट भी उसके पास आ जाती है और उसके हाथ पकड़कर उसे व्हीलचेयर से बांध देते हैं और घर से बाहर ले जाते हैं। जिसके बाद में केट और मोजेस वुडू की प्रार्थना करने लगते हैं और वो हेती सॉन्ग भी गाने लगते हैं। वो Jessie को तालाब में फेंकने के लिए ले जा रहे थे और तभी वहाँ पर प्रिस्टन और शेरिफ पहुँच जाते हैं। उन्हें दिखता है कि Jessie खुद अपने wheelchair चला रही है और तालाब की तरफ जा रही है, लेकिन असल में उसे मोजेस और केट पानी में धकेलने वाले थे। प्रिस्टन Jessie को बचाने के लिए भागता है, लेकिन तब तक केट उसे पानी में फेंक देती है। पानी में गिरने के बाद में Jessie मरने ही वाली थी कि तभी उसके सामने से एक ब्लैक लड़की आकर उसे मारने की कोशिश करती है। वो लड़की Jessie के पास आती है और उसके हाथ में से उसकी माँ का ब्रेसलेट निकालकर अपने हाथ में पहन लेती है और वो तालाब से बाहर निकलती है। लेकिन जब वो लड़की तालाब से बाहर निकलती है तो वो Jessie का रूप ले चुकी थी। फिर प्रिस्टन Jessie को बचाने के लिए तालाब में कूदता है और, और उसे बाहर निकालकर उसे घर में ले जाता है। फिर शेरिफ Jessie से पूछता है कि क्या वो ठीक है, जिस पर Jessie ये बोलती है कि उसका नाम Jessie नहीं Jessabelle है और ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। दोस्तों, मूवी में होता ये है कि जब Jessie यानी कि Jessabelle का एक्सीडेंट होता है और वो अपने डैड के साथ में अपने घर पर जाती है तो उसे अपनी फैमिली से जुड़े हुए कुछ राज पता चलते हैं। Jessie को ये बताया गया था कि उसकी मॉम केट की कैंसर से मौत हुई थी, लेकिन अपने घर में आने पर Jessie को किसी की प्रेजेंस महसूस होती है और फिर जब उसे अपनी मॉम की कैसेट्स मिलना चालू होती है तो उसी से उसे पता लगता है कि वो केट और Leon की सगी बेटी नहीं बल्कि एडॉप्टेड बेटी है। दरअसल जब केट pregnant थी तब Leon ने एक बहुत बड़ी पार्टी दी थी, लेकिन जब केट को बच्चा हुआ तो उसे एक ब्लैक लड़की पैदा हुई जो कि केट और मोजेस की बेटी थी, यानी कि केट का मोजेस से अफेयर चल रहा था। Leon अपनी बदनामी से बचने के लिए एक वाइट गर्ल को ले आता है। मोजेस एक ट्राइबल ग्रुप से बिलोंग करता था जो कि ब्लैक मैजिक जानते थे। केट और मोजेस अपनी ब्लैक गर्ल की स्पिरिट को वाइट गर्ल में ट्रांसफ़र करने वाले थे, लेकिन उससे पहले ही Leon उस ब्लैक गर्ल, अपनी पत्नी केट और उसके boyfriend मोजेस को मार देता है। लेकिन इन सभी की स्पिरिट अभी भी इस घर में थी और ये चाहते थे कि इनकी असली बेटी Jessabelle वापस इस दुनिया में आए। और मूवी के एंड वाले सीन में ये दिखाया गया है कि केट और मोजेस Jessabelle को वापस लाने के लिए Jessie को पानी में फेंक देते हैं और जब Jessie बाहर आती है तो उसके अंदर अब Jessabelle की स्पिरिट आ चुकी थी। तो दोस्तों, ये था Jessabelle movie का एक्सप्लेनेशन। और अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो कमेंट में अपना नाम और सिटी लिखकर ज़रूर भेजें ताकि हमें भी पता चले कि हमारे चैनल को कहाँ कहाँ से प्यार मिल रहा है। तो दोस्तों, अब मिलेंगे हम अगले वीडियो में किसी और मूवी के एक्सप्लेनेशन के साथ में।